यह वीडियो मैं लड़कियों के लिए बना रही हूँ कि शादी से पहले वे जान सकें, पहला, कि इंडिया में लड़कों को क्या समझा कर बड़ा किया जाता है। दूसरा, वह अपनी पत्नी को धोखा क्यों देते हैं। तीसरा, धोखा देने के बाद भी उन्हें आत्मग्लानि क्यों महसूस नहीं होती। चौथा, और आप औरत जिस लड़के से भी शादी करना चाहती हैं तो वह आपके लिए सही है या नहीं, उसे कितने समय देना चाहिए। करेंगे इसी बारे में बात। प्लीज़ ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। यह इंडिया है, यहाँ लड़के बहुत ही सीधे होते हैं। वो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ तीन चीज़ों पर ध्यान देते हैं कि वह कौन है, दूसरा वह क्या करता है, तीसरा वह कितना कमाता है। अगर अपनी ज़िंदगी में वह इन तीनों चीज़ों को हासिल नहीं कर पाता तो वह हमेशा अपने आप को अधूरा महसूस करता है, क्योंकि वह एक आदमी है। इंडिया में जब लड़का पैदा होता है तो माँ-बाप या घर के बड़े इस सोच से उसको पालते हैं कि वह आदमी है, लड़का है, स्ट्रांग है, उसे कभी रोना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए। लड़कियां रोती हैं, लड़के नहीं रोते। लड़कों का काम है कमाना। उन्हें यह भी समझाया जाता है कि भगवान ना करे कि कभी तेरे ऊपर से तेरे पिता का साया उठ गया तो घर की जिम्मेवारी तुझे निभानी होगी, माँ का ध्यान रखना होगा, बहन की शादी करनी होगी, जो फैमिली की जायदाद है उसका ध्यान करना होगा और उसे और बढ़ाना होगा, या अपने पिता का जो व्यापार जो छोड़ गए हैं उससे भी और बनाना होगा, खूब मेहनत करनी होगी, अच्छा कमाना होगा, क्योंकि लड़कों का कमाना बहुत ज़रूरी है। और अपने काम के लिए भी जो भी वह आदमी कोशिश करता है उससे अपने कोशिश के लिए तारीफ़ चाहिए होती है, ताकि उसे सही काम करने की ताकत मिल सके। वो चाहता है कि घर के लोग उसे राजा की तरह ट्रीट करें। वैसे भी मैं आपको मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ कि इंडिया में लड़कों को राजा बाबू की तरह ही पाला जाता है।
अब जो लड़के हैं वो चाहते हैं कि उन्हें स्पेशल फील कराया जाए, उन्हें बहुत अच्छा लगता है और वो आपको इसके बदले में बहुत कुछ वापस देंगे। और अगर आगे मैं बात करूं तो एक आदमी को खुश रखना बहुत सिंपल है। वह औरतों की तरह नहीं होते जिन्हें सब कुछ चाहिए, जिन्हें यह भी चाहिए वह भी चाहिए, और जिनकी मांगें कभी भी बदल सकती हैं। हर आदमी को क्या चाहिए मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब उसकी शादी की बात करते हैं। हर आदमी को पत्नी से सहारा, वफादारी और पत्नी का प्यार चाहिए। अगर उसे एक औरत से यह सब नहीं मिल पाता तो वह उसे छोड़कर चला जाएगा। चाहे आपके लिए, आप उसके लिए कुछ भी करो, शॉपिंग करो, अच्छे से अच्छा खाना बनाओ, लेकिन जो मैंने आपको अभी बताया कि उसको पत्नी का सहारा, वफादारी और पत्नी का प्यार ना मिला तो ज़्यादा से ज़्यादा वह नब्बे दिनों तक इसके बिना रह सकता है। यह साइकोलॉजी कहती है। और वह वह किसी और के पास चला जाएगा जो उससे यह सब दे सके, और फिर वह वहीं नहीं रहेगा, फिर वह आपके पास वापस आ जाएगा। और अगर और बात करूं तो उससे ऐसी पत्नी चाहिए जो उससे बेहद प्यार करे। उससे ऐसा विश्वास होना चाहिए कि भले ही उसकी नौकरी चली जाए, लेकिन आप उसकी पत्नी उसे कभी नहीं छोड़ेंगी। भले ही कोई पैसों वाला आ जाए जिसकी जेब नोटों से भरी हो, वो भी सामने आ जाए तो भी आप उसी का साथ देंगी, अपने पति का। वो चाहता है कि औरत उसका हाथ पकड़े और कहे कि मुझे यह हैंडसम और अमीर लोग नहीं चाहिए, क्योंकि तुम मेरे लिए सब कुछ हो, मुझे तुम चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। यह आदमी चाहता है अपनी पत्नी से। सच्चाई तो यह है कि पत्नी के प्यार से ही पति उससे जुड़ता है। उसे पत्नी का हक ना मिला तो वह बाहर अपनी ज़रूरत पूरा करेगा, और साइकोलॉजी यह भी कहती है कि यह भी एक सच है कि वो दूसरी औरत उसके लिए कुछ भी मायने नहीं रखती। वह उससे कभी भी भावनात्मक रूप से इमोशनल कभी भी उससे जुड़ नहीं पाता। उसकी पत्नी की जगह दूसरी औरत कभी भी नहीं ले सकती, वो दूसरी औरत ही कहलाती है। अब आगे बढ़ते हैं। आदमी की जो फितरत है वो अलग ही होती है। उसका ध्यान जब वो जवान होने लगता है तो लड़कियों की तरफ ज़्यादा रहता है। वो लड़की से दोस्ती करके उसके साथ सब कुछ करना चाहता है। उसे आपके लिए क्या करना है, बस वह आपसे यह जानना चाहता है कि अगर आपकी हाँ है उसके साथ सब कुछ करने के लिए, तो उसकी सोच ऐसी होती है। उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, आप जो लड़की हैं आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, या भगवान के बारे में क्या सोचती हैं, या आप कैसी जॉब करती हैं, या आपके कैसे दोस्त हैं, उससे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वह सिर्फ आपको पाना चाहता है और आपके साथ सब कुछ करना चाहता है। इंडिया में आदमी पत्नी को धोखा देने से बिल्कुल भी नहीं डरता, क्योंकि आपको तो पता ही है कि जो लड़के हैं या आदमी हैं, रात रात को घर भी नहीं आते, मतलब अपने शहर से भी दो तीन तीन दिन बाहर रहते हैं, काम के सिलसिले में भी जाते हैं, तो वो अपनी पत्नी को धोखा देने से कभी भी नहीं डरते, क्योंकि उन्हें लगता है, उसे लगता है कि वो आदमी है, वह पकड़ा नहीं जाएगा। वह इसलिए भी धोखा देता है क्योंकि उसे बोरियत पसंद नहीं है, क्योंकि उसके बेडरूम में या घर में अब चीज़ें पहले जैसी मज़ेदार नहीं हैं। अगर कोई आदमी को कोई लड़की, कोई, मैंने बहुत अपनी पर्सनल लाइफ में भी देखा है, ये मेरा लाइफ एक्सपीरियंस है, कोई अनमैरिड लड़की, कोई विडो लेडी अगर उसको ऑफ़र करे सब कुछ करने के लिए, तो आदमी अपनी पत्नी को धोखा देने में देर नहीं लगाता, वह सब कुछ भूल जाता है।
एक आदमी के लिए दूसरी औरत से नाजायज़ रिश्ता दो अलग अलग चीज़ हैं। उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उस उसके लिए यह एक फिज़िकल एक्टिविटी है जिससे नहाकर साफ़ किया जा सकता है। उसकी आत्मा पर कोई बोझ नहीं होता कि उसने अपनी पत्नी को धोखा दिया है। वह तो बहुत खुश होता है कि लड़कियाँ मुझे ऑफ़र करती हैं, मैं अगर मेरी उम्र बढ़ भी गई है तो मैं आज भी इतना स्मार्ट हैंडसम दिखता हूँ। उसको तो उसकी सोच वो होती है। और आपको तो पता ही है कि आदमी कभी बूढ़ा नहीं होता। लेकिन एक बात यह भी सच है कि चाहे आदमी कैसा भी हो इंडिया में, उसकी नीयत ख़राब भी हो, लेकिन वह अपनी फैमिली, अपनी पत्नी, अपने बच्चों से प्यार तो हमेशा करता है। क्योंकि बाहर वो कुछ भी करे, लेकिन समाज के आगे जो शादी होती है, जो पत्नी आती है, वही इसकी पत वही उसकी पत्नी है। क्योंकि आपको तो पता है कि ये तलाकशुदा का ठप्पा लगना, छोड़ना हमारे इंडिया में बहुत बड़ी बात मानी जाती है। तो जो समाज के आगे जिस लड़की को वो शादी करके लाया है, वही उसकी पत्नी है, वही उसके घर की इज्जत है, उसके बच्चे उसके बच्चे हैं। बाहर तो बस ऐसे ही वह अपना टाइम पास करता है इंजॉयमेंट के लिए। वह दूसरी औरत के पास भी जाए, यह एक बहुत बड़ा सच है, एक साइकोलॉजी है कि तब भी उसका दिल और इमोशंस उसकी वाइफ के साथ ही रहते हैं, क्योंकि लौट के तो वो अपनी पत्नी के पास रोज घर ही आता है। अब हम एक वो बात करते हैं कि अगर आप एक लड़की हैं, अभी आपकी मतलब शादी नहीं हुई है, तो लड़कों की सोच फितरत कैसी होती है, अब उस बारे में बात करूँगी। अगर आपको कोई पसंद आ गया है लड़का, तो कम से कम उसे अपनी सारी बातें, अपने हाल, अपनी शर्तें, आपको सब कुछ उसको पहले बताना चाहिए। अगर यही लड़का आपके साथ नब्बे दिन तक आपके हिसाब से चल पाता है, आपको समझ पाता है और आपके चारों तरफ घूमता है आपको पाने के लिए, आपकी शर्तें समझता है, अपने आप को बदलता है, आपके हिसाब से चलता है, तो मैं कहूँगी ये लड़का आपके लिए सही है। लेकिन अगर आप एक ऐसी लड़की हैं कि जिस लड़के से आप प्यार करने लगी हैं वह शादीशुदा है या उसकी ऑलरेडी गर्लफ्रेंड है, लेकिन आपको उससे प्यार हो गया है, चाहे वो एक तरफा प्यार है लेकिन आपको उससे प्यार हो गया है और कोई नब्बे दिन का इंतज़ार आपने उसको करने के नहीं दिया, ना ही आपने कोई उससे शर्त रखी, बस आप फिर उससे तो बस पाना ही चाहती हैं, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं है। आपको सब कुछ पता है वो शादीशुदा है, आपको पता है उसकी गर्लफ्रेंड है, बस आपको वो पसंद है, आपने उसको, आप उसको पाना चाहती हैं। आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, क्योंकि आपको तो वैसे भी अपनी ज़िंदगी में शादी नहीं करनी है, बस आपका दिल उस पर आ गया है, उसके साथ आपका कोई फ्यूचर नहीं है। अब आपने शादी नहीं करनी है, ये आपका फ़ैसला है, ये आपकी मर्ज़ी है, आपकी ज़िंदगी है। क्योंकि ऐसा भी है, सारी लड़कियाँ या सारे लड़के ज़रूरी नहीं है कि शादी करते ही हैं, बहुत से लोग शादी सारी ज़िंदगी नहीं भी करते हैं और लाइफ ऐसे अपने फ्रेंड्स बना के बिताते हैं। तो फिर वही आखिर में कहूँगी, ये आपकी ज़िंदगी है, आपकी मर्ज़ी है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है।